हेलो एवरीवन, मैं हूँ तमन्ना। ट्वेंटी फाइव परसेंट जो रिडक्शन हुआ है सिलेबस में, उससे रिलेटेड साइंस वन के लिए एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है। दो वीडियोज़ हैं एक्चुअली। फर्स्ट वीडियो में टोटल रिडक्शन और दूसरे वीडियो में रिडक्शन जो पार्ट है उसमें भी बच्चों को सेल्फ स्टडी में क्या पढ़ना है वो बताया गया है। मैं चाहती हूँ कि आप प्लीज़ दोनों वीडियो वो देखिए ताकि कोई लॉस ना हो आपका, क्योंकि आ, मैं आपको क्लियर कर दूँ कि ये जो सर्कुलर है ये टीचर्स के लिए आता है और फिर बाद में पेरेंट्स और बच्चों में ये हड़बड़ाहट मच जाती है कि कितना पार्ट रिड्यूस हुआ है, क्या पढ़ना है क्या नहीं। तो और जो आ, उन लोगों ने पीडीएफ भी वो देख लिया होगा जो कि मराठी में है, M A A dot A C dot in, इस वाली वेबसाइट पर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। इस वाली वेबसाइट पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, but it is in Marathi और टफ लैंग्वेज में है, तो बच्चे कंफ्यूज हो गए हैं और फिर कंटिन्यूसली मुझे पूछ रहे हैं, तो इसके लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है, एक्सप्लेन किया हुआ है। लेकिन बच्चों इसमें भी ध्यान रखिए, ये सर्कुलर टीचर्स के लिए आता है और उन्हें क्या नहीं पढ़ाना है, रिडक्शन क्या है वो उसमें बताया गया है। आपको सेल्फ स्टडी भी करनी है, बच्चों से भी कराने के लिए कहा गई है कि बच्चों को बोलिए कि सेल्फ स्टडी कीजिए। क्यों ऐसा, वो मैंने लास्ट वीडियो में बताया है कि जो दूसरे कंसेप्ट है वो उसके ऊपर बेस्ड है, जब तक वो नहीं समझने वाले हैं नहीं समझेगा। इसीलिए आप ऐसा ना हो कि वो पार्ट रिडक्शन बोल के कैंसिल कर दो और फिर बाद बाद में प्रॉब्लम में आ जाओ। सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ वो वीडियो देख लीजिए और ये जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचाए ताकि कोई गलत इन्फॉर्मेशन उन तक ना पहुँचे। सो, देखिए हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन इस लेसन में आपको क्या नहीं करना है। जो ग्रीन कलर में हाईलाइट किया हुआ पार्ट है बच्चों, ये आपको नहीं करना है। It is completely reduced. PDF में जो मेंशन किया हुआ है मूल्यमापनातून वगळले, मतलब ये रिड्यूस्ड हो चुका है। इस पर आपको कुछ भी, इसमें आपको कुछ भी पढ़ने की, एग्ज़ाम के लिए कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पेज नंबर टू पर कोई कुछ रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर थ्री पर देखिए, ये three point five billion years ago से लेकर ऑर्गेनिज्म इज एक्सेप्टेड तक on page number three and a peak of history. Okay, ये दो पार्ट्स पेज नंबर थ्री पर रिड्यूस हो चुके हैं। पेज नंबर फोर पर बच्चों, yes, can you tell and use of ICT, ठीक है। नाउ पेज नंबर फाइव पर use of ICT, page number six पर इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट। लेकिन इधर देखिए ज़रा, ये इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट है, ये पिंक कलर में हाईलाइट किया हुआ है। इट मीन्स आपको ये सेल्फ स्टडी में है, ओके, ये आपको पढ़ना है, इसको पूरी तरह से इग्नोर नहीं करना है आपको, ठीक है। टीचर से ये पढ़ाया नहीं जाएगा, लेकिन आपको ये पढ़ना है, okay. Introduction to scientist, ये वाला कंप्लीट रिडक्शन है, ठीक है। ये introduction normally most of the जो इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट है ना, वो सारे के सारे रिड्यूस्ड हो चुके हैं बच्चों। ओके, बैकग्राउंड नॉइज़ के लिए मैं माफ़ी चाहूँगी क्योंकि जल्दी जल्दी वीडियोस आपको ये भेजने हैं, इसीलिए I am not waiting for the silence. Yes, so देखिए पेज नंबर एट पर ये वाला introduction to scientist. Okay, on internet is my friend on page number eight. Yes, one point one two on page number nine. ये जो है जर्नी ऑफ ह्यूमन, ये भी आपको क्या है बच्चों, it is shaded in pink colour, so it is for self study. इसको रिड्यूस नहीं करना है, इसको आपको पढ़ना है, ठीक है। अब ये सवाल मिस, ये सवाल फिर एग्ज़ाम में आएंगे कि नहीं आएंगे, ये हो जाएगा। तो इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, क्योंकि ये वगले ऐसा मेंशन नहीं किया हुआ है, मूल्यमापनातून स्वयं अध्ययन ऐसा लिखा हुआ है, मीन्स इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आपको, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। और आगे जाके अगर कुछ चेंजेस होते तो आपको बता ही दूंगी मैं। और अगर थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ भी लिया तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना। नॉलेज, जैसे कि मैंने पहले वीडियो में भी कहा है, नॉलेज तो कभी वेस्ट नहीं होता है। सो पेज नंबर ट्वेल्व पर देखिए, can you recall for the self study. Pink colour में जो पार्ट शेडेड है वो सेल्फ स्टडी के लिए, और जो ग्रीन में है वो रिड्यूस्ड है। Yes, observe the label the diagram. यहाँ पर देखिए ऑन पेज नंबर थर्टीन, ओके, ये वाला रिड्यूस्ड कर दो, कैन यू टेल रिड्यूस्ड कर दो। ओके, पेज नंबर फोर्टीन पर ये वाला एटीपी, इसको भी कंप्लीट रिडक्शन है। ओके, यस, ये देखिए introduction to scientist completely reduced on page number fifteen. Then page number sixteen पर देखिए बच्चों, कैन यू टेल, ये कम्प्लीटली रिड्यूस्ड हो चुका है। ऑलवेज रिमेंबर, ये वाला भी ऑन पेज नंबर सिक्सटीन, ठीक है। आप जल्दी जल्दी मार्क कर लीजिए बच्चों। On page number seventeen, use your brain power, internet is my friend. Okay, उसी पेज पर सेल डिवीजन के नीचे कैन यू टेल के दो questions. On page number eighteen, can you recall. Okay, और पेज नंबर नाइनटीन पर कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है। पेज नंबर ट्वेंटी पर ये देखिए, try this, it is shaded in pink colour, so ये आपको पढ़ना है, सेल्फ स्टडी के लिए पढ़ना है। ओके, तो अ, अभी वापस से मैं सेल्फ स्टडी के लिए पढ़ना है तो फिर रिडक्शन में क्यों दिया है? रिडक्शन में इसलिए दिया है क्योंकि वो आपको, अ, डिटेल में टीच नहीं किया जाएगा, लेकिन ये आगे के कंसेप्ट्स के लिए ज़रूरी पॉइंट्स हैं इसमें, तो इसे आपको पढ़ना है क्योंकि ये जब तक नहीं पढ़ोगे वो नहीं समझेगा, ऐसा है, ठीक है। यूज़ योर ब्रेन पावर, ये देखिए कम्प्लीटली रिड्यूस, ठीक है, ग्रीन कलर में। यूज़ ऑफ आईसीटी रिड्यूस हुआ है, books are my friend reduce हुआ है ऑन पेज नंबर ट्वेंटी। पेज नंबर ट्वेंटी वन पर कुछ नहीं। Life process living organism part two lesson number three, can you recall के दो क्वेश्चंस।
Okay, इतना ही। 23 पर कुछ नहीं, 24 पर यस, ये वाला देखिए, ये जो रीजनरेशन है उसके ऊपर वाला जो पैसेज है वो, ठीक है, वेनेवर से लेके न्यू साइकॉन तक, ये हाईलाइट कर दो, ये रिड्यूस्ड है कम्प्लीटली। मैं बार-बार बोलूँगी कि ये जो ग्रीन में है वो कंप्लीट रिडक्शन है, पिंक में है वो आपको पढ़ना है। Let's think 1 2 question on page number 26। Okay, page number 27 पर ये फर्स्ट वाला मेनी फ्लावर्स से लेके पोलर न्यूक्लियाई तक आपको कंप्लीट पढ़ना है। सॉरी सॉरी कंप्लीट पढ़ना नहीं है, कंप्लीटली रिड्यूस्ड है, ठीक है, it's reduction. Okay, now 27, do you know ये वाला पार्ट और use of ICT on page number 28। Page number 28, try this, reduction में चला गया है, nothing to read in this. Yes, page number 29 पर सरप्राइज फैक्ट्स रिडक्शन में चले गए हैं। Do you know on page number 30, ठीक है, पेज नंबर 30 पर ये जो पार्ट है do you know वो, अ, रिडक्शन में चला गया है। ओके, then page number, उसी पेज पर डेवलपमेंट एंड बर्थ ये वाला पार्ट रिडक्शन में जा चुका है। पेज नंबर, अ, बच्चों ये वाला पार्ट जो है मैं आप लोगों को बोलूँगी कि एक बार आप फॉर द जनरल इन्फॉर्मेशन पढ़ लो, because it's, uh, very necessary for social awareness. Page number 31, can you tell? Okay, पहले दो क्वेश्चंस, एक्चुअली दो ही है, 31 पर और 32 पर कुछ नहीं। 33 पर internet is my friend, 34 पर अमंग द वेरियस, uh, से लेकर, uh, सिम्टम्स ऑफ, यहाँ ये पूरा कंप्लीट पैसेज आपको करना है। Then page number 36 पर can you recall 1 2 3 4, think and answer 1 2। हाँ, ये कंप्लीटली रिड्यूस्ड नहीं है, ये क्या करना है आपको, self study. Okay, complete the chart, ये वाला देखिए कंप्लीटली रिड्यूस्ड, ये मैंने कैंसिल कर दिया है, नहीं आएगा। कैन यू रिकॉल, रिडक्शन में चला गया। On page number 38 observe, page number 39 complete the chart हो गया। 40 do you know, reduction. Page number 40 पर ही a peek into history, complete the chart.
कैंसिल कर दो। देखिए पूरा देख लो बच्चों अच्छे से, आपको समझ में आ जाएगा। ये this one, this one, okay. Now page number 41 पर do you know, let's discuss, internet is my friend, always remembers, ये चारों पार्ट्स रिड्यूस्ड हो चुके हैं। पेज नंबर 42 पर ये वाला पैसेज, लास्ट वाला पैसेज। पेज नंबर 43 पर how can biodiversity be conserved, ये वाला पार्ट रिड्यूस हो चुका है। ओके, वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन और इंटरनेशनल एनवायरनमेंट, ये दोनों भी रिड्यूस हो चुके हैं। पेज नंबर थर्टी, uh, it's 44 पर think and answer, be careful about this. 45 पर recall a little. Page number 45 पर ही do you know, okay, always remember और थिंक, ठीक है, ये तीनों पार्ट रिड्यूस हो चुके हैं। ओके, आप देख सकते हो पेज नंबर 46 पर ये जो प्रोजेक्ट है ये भी कम्प्लीटली रिड्यूस हो चुका है। पेज नंबर 5, uh, लेसन नंबर 5 पर देखिए, can you recall 1 2 3 questions, make a table, ये भी चला गया। पेज नंबर 47 पर क्या क्या गया है, can you recall और मेक अ टेबल, ये दोनों जा चुके हैं। पेज नंबर 48 पर क्या गया है, कुछ नहीं। पेज नंबर 49 पर ये वाला जो पार्ट है, if you see से लेकर सर्टन प्रॉब्लम्स तक आपको पिंक कलर में मैंने हाईलाइट करके बताया है, मतलब आपको इसे कम्प्लीटली इग्नोर नहीं करना है, आपको इसे क्या करना है, पढ़ना है बच्चों, ठीक है। ओके, सीधे नेक्स्ट उसी पेज पर पेज नंबर 49 पे use of ICT, green shaded, so completely reduced. Okay, do you know, ये भी कंप्लीट रिड्यूस हो चुका है। Do you know on page number 50। Okay, on page number 51 internet is my friend, okay, ये वाला पार्ट कंप्लीट रिडक्शन में है। पेज नंबर 51 पर कंपेयर, ठीक है, ये वाला पार्ट भी रिडक्शन में गया है। पेज नंबर 52 पर ये वाला टेबल देख लो बच्चों, ऑलवेज रिमेंबर के जो, अ, लेफ्ट साइड में है वो वाला table. Then electric energy generation, ये फर्स्ट इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, ये वाली जो लाइन है वहाँ से लेकर एनवायरनमेंट फ्रेंडली तक रिड्यूस्ड हो चुका है। और पे, उसी, उसी पेज पर ये जो बॉक्स है टुवर्ड्स एनवायरनमेंट फ्रेंडली एनर्जी, ये आपको सेल्फ स्टडी के लिए है, मतलब पढ़ना है आपको इसे। Okay, on page number 54 पर use your brain power, it's shaded in green colour, completely reduce. Page number 55 पर do you know. Page number 56 पर क्या क्या है, पेज नंबर 56 पर ये वाला टेबल, हाँ ये पूरा, अ, ये वाला चार्ट, ये पिक्चर पूरा कट कर दो। ओके, इसके ऊपर जो क्वेश्चन है वो नहीं आएगा आपको। Then get information, उसी पेज पर इसे भी हटा दो, रिड्यूस्ड पार्ट है। ओके, पेज नंबर 57 पर ये वाला देखो, if two solar cells, first line से लेकर लास्ट लाइन है, ओके, ये वाला यहाँ तक। इसे बच्चों आपको क्या करना है, पढ़ना है। Okay, page number 58, find out, completely reduced. 59 पर do you know, reduced. Okay, page number 60 पर कुछ भी नहीं, पेज नंबर 61 पर कुछ नहीं, पेज नंबर 62 पर हिस्ट्री ऑफ एनिमल क्लासिफिकेशन का जो पैसेज है पूरा वो रिडक्शन में है। Traditional methods of animal classification, ये वाला पार्ट कंप्लीट रिडक्शन में जा चुका है। ठीक है, मतलब मैं कहूँगी कि सिर्फ ये, ये वाला जो बेनिफिट्स, ये एक चार्ट छोड़कर बाकी इस पेज पर, अ, सब कुछ ही रिडक्शन में जा चुका है। हाँ, ये वाला भी जो बॉक्स है उसके बारे में भी कुछ, अ, रिडक्शन में नहीं बताया गया है, तो सिर्फ ये दो पैसेजेस आपके रिड्यूस हो चुके हैं, आपने देखा होगा, इसको मार्क कर लो। 63 पर ये वाला this system of animal से लेकर सेगमेंटेशन 6.3 का जो टेबल है उसके नीचे वाला part. Okay, okay, page number 64 पर criteria for new system of classification का पूरा I think so part, yes, page number 64 पर जितनी भी थियरी है वो सारी रिड्यूस हो चुकी है। पेज नंबर 65 पर ये बॉडी ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जर्व का जो क्वेश्चन है, it is for you know what, this is for self study. तो अगर कोई कहता है कि जितनी भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, can you recall, use your brain power, you know extra जो भी है वो सारे रिड्यूस हो चुके हैं, सही भी है, लेकिन इसमें से कुछ कुछ चीज़ें आपको पढ़नी भी है। ओके, सो बच्चों ये करेक्ट इन्फॉर्मेशन है, इसे देख लीजिए और दूसरों तक भी पहुंचाइए प्लीज़। अब ये वाला देखिए, बिसाइड्स 4 टाइप्स, ये कंप्लीट रिडक्शन, बॉडी सिमेट्री भी complete reduction, sorry for the noise, see germ layers, okay, 65 page पर देखिए क्या क्या रिडक्शन में है। Okay, this one body symmetry, okay, ये वाला पार्ट और जर्म लेयर, ठीक है। Then on page number 66 body cavity, ये वाला देखो, फर्स्ट लाइन कैविटी बिटवीन से लेकर लास्ट ये फाइन फाइलम एनेलिडा तक कम्प्लीटली रिड्यूस हो चुका है ये पार्ट, मार्क कर लो। पेज नंबर 67 पर कुछ नहीं, 68 पर देखिए बच्चों, डू you know का ये वाला जो बॉक्स है उसे मार्क कर लो, ये भी आपको नहीं है। ऑन पेज नंबर 68 पर do you know surprising information. Page number 69 पर इंटरनेट इज माय फ्रेंड, ये रिड्यूस्ड पार्ट बता रही हूँ मैं। पेज नंबर 69 पर गेट इन्फॉर्मेशन। पेज नंबर 70 पर, पेज नंबर 70 पर लेट्स थिंक क्या है, सेल्फ स्टडी। ओके, पीडीएफ जो है आप लोगों का उसमें क्या बताया गया है, स्वयं अध्ययनातून वगळले, so it means it is reduced. और जिसके आगे वगळले नहीं लिखा हुआ है, सिर्फ स्वयं अध्ययन इतना ही लिखा हुआ है, वो आपको पार्ट पढ़ना है क्योंकि वहाँ पर वगळले ऐसा कुछ मेंशन किया हुआ ही नहीं है। ठीक है, फिर फिर रिडक्शन में क्यों दिया हुआ है, because ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसे रिडक्शन में रखा, मे बी क्वेश्चंस नहीं आएँगे लेकिन ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है। 70 surprising information, okay, books are my friend, देखिए ये दोनों भी ग्रीन कलर में हाईलाइट किए हुए, so it's reduced. Page number 71 पर do you know, page number 72 पर कुछ नहीं, 73 पर कुछ नहीं, 74 पर है यूज़ योर ब्रेन पावर, ठीक है। पेज नंबर 75 पर use of in, use of information technology, page number 76 पर कुछ नहीं, 77 पर लास्ट वाला पैसेज these process are perform से लेकर फ्लेवर ऑफ बटर तक हाईलाइट कर लीजिए। पेज नंबर 78 पर लेट्स थिंक के दोनों questions do you know on the same page, थोड़ा जल्दी जल्दी लेते हैं बच्चों, मार्क कर लीजिए जल्दी। 79 पर production of beverages on page number 80 पर, ठीक है, इसे ये वाला टेबल क्या है, रिड्यूस्ड हो चुका है। ओके, ऑन पेज नंबर 81 पर यूज़ योर ब्रेन पावर और सर्च, ओके, ये दो क्वेश्चंस आपको क्या करने हैं, नहीं करने हैं, रिड्यूस्ड। ओके, पेज नंबर 82 पर है ना पिंक कलर में shaded, can you tell, okay, it is for self study. Okay, let's think, ये तीन questions, okay, can you tell, you must have seen, can you tell ये वाला क्वेश्चन फॉर सेल्फ स्टडी पढ़ना है। Okay, now on page number 85 internet is my friend, ये वाला जो पार्ट है वो भी आपको नहीं पढ़ना है। 86 पर कुछ नहीं है, 87 पर नहीं, 88 पर कैन यू रिकॉल के ये क्वेश्चंस नहीं करने हैं, ऑब्जर्व ये नहीं करना है। पेज नंबर 89 पर ड्यूरिंग फर्दर से लेकर लास्ट वाला, ये कंप्लीट स्टेम सेल प्रिजर्वेशन के ऊपर वाला जो पूरा पैसेज है उसे रिड्यूस कर दो, just use your, use your brain power, ये वाला जस्ट लाइक द ये जो क्वेश्चन है इसे भी रिड्यूस करना है। पेज नंबर 90 पर internet is my friend, always remember. Page number 91 recall a little, 1 2 3 ये क्वेश्चंस। 92 development of biotechnology in India, ये वाला question. Then use of ICT reduction में है, मैं रिपीट करती हूँ, जितना भी ग्रीन कलर में है आपको रिड्यूस्ड करना है, रिडक्शन पार्ट है वो, ग्रीन में जितना भी मैंने हाईलाइट किया है रिडक्शन में डाल दो। Page number 95 internet is my friend, then उसके see the protein produced by biotechnology, ये वाला जो टेबल है वो, पिक, पिकिंग इनटू हिस्ट्री, ये वाला भी ये रिड्यूस कर दो। पेज नंबर 96 पर cleaning oil, uh, spillage in ocean, ये भी हटा दो। Page number 97 collect information internet is my friend reduction में है। पेज नंबर 98 पर कुछ नहीं, पेज पेज नंबर 99 पर नहीं, 100 पर नहीं, 101 पर यहाँ पर जो ऑब्जर्व एंड डिस्कस का जो पार्ट है पिंक कलर शेडेड मतलब सेल्फ सेल्फ स्टडी, ठीक है, इसके बारे में आपको खुद से ही पढ़ना है, ओके, और मैं भी आपकी हेल्प करूँगी इसमें, डोंट वरी। थिंक यहाँ पर देखिए ये ग्रीन शेडेड पार्ट है तो रिड्यूस हो चुका है। ऑन पेज नंबर 103 पर ये थिंक वाला क्वेश्चन पार्ट और कंपेयर ये वाला पार्ट, ठीक है, ओके बच्चों, सो ये भले से ये रिड्यूस हो चुका है, थिंक ऑन इट, ठीक है। Next recall a little one two question, internet is my friend ये वाला जो पार्ट है वो भी रिड्यूस हो चुका है। हाँ, साइबर क्राइम्स के बारे में ये देखो पिंक शेडेड मतलब आपको पढ़ना है, ओके। 106 पर डू यू नो ये ग्रीन शेडेड रिड्यूस हो चुका है। 107 पर ऑलवेज रिमेंबर पिंक शेडेड मतलब स्टडी करनी है, सेल्फ स्टडी करनी है। 108 पर कुछ नहीं, 109 पर can you recall for the self study, okay. 110 पर लेट्स डिस्कस, ओके, ये वाला पार्ट आपको पढ़ना है, ओके। लेट्स थिंक ये वाला पार्ट भी आपको पढ़ना है। और 113 पर ये ऑब्जेक्टिव्स ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट ये रिडक्शन में आपको वहाँ पर दिया हुआ है, पीडीएफ में मेंशन किया हुआ है, लेकिन it's for self study, that means स्वयं अध्ययन। सो प्लीज़ इसको मार्क कर लो कि आपको पढ़ना है, ठीक है। बाद में नहीं बोलना कि अरे ये तो हमको रिडक्शन में बताया गया था फिर क्यों आया। चलो ये देखिए structure of disaster management authority ये वाला जो पार्ट है ये रिडक्शन में चला गया है। गेट इन्फॉर्मेशन ये भी रिडक्शन में चला गया है। इंटरनेट इज़ माय फ्रेंड पढ़ना है, ठीक है। ऑन पेज नंबर 116 पर बच्चों जो इंटरनेट इज़ माय फ्रेंड का जो पार्ट है वो पढ़ना है। हु डज व्हाट ये भी आपको पढ़ना है, ओके। सेल्फ स्टडी के क्वेश्चन पार्ट है वो, ये देखिए ऑब्जर्व ये भी पढ़ना है आपको, इसे भी आपको स्टडी करना है। कंप्लीट द चार्ट ये भी आपको स्टडी करना है, this is for self study, okay. Get information meet the, अभी ये वाला क्या है, ये डिस्कशन पार्ट है, ओके। ये क्लास में जो टीचर्स है इसके ऊपर आपसे डिस्कशन लेंगे, ओके, ये डिस्कशन पार्ट है। देन ऑलवेज रिमेंबर 119 पर always remember it is shaded in green colour, so reduced, okay. So बच्चों ये था कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस सब्जेक्ट पर। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। पीडीएफ में जो पेजेस मेंशन किए हुए हैं उसमें से भी कुछ पार्ट कंप्लीट रिडक्शन का नहीं है, सेल्फ स्टडी भी है उसमें, डिस्कशन भी है, रिवीजन भी है, ओके। सो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाइए बच्चों। Thank you.